हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Vyom kids education में। और आज हमारा टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, सारे सब्जेक्ट से हटकर। और आज मैं आपको english speaking के किसी टॉपिक के बारे में बताऊंगी, तो मेरी वीडियो देखिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। So today my topic is बच्चों के साथ बोले जाने वाले छोटे-छोटे वाक्य। Yes, in this video I will tell you some small sentences that you can speak with your parents. कुछ ऐसे छोटे-छोटे सेंटेंस होंगे इस वीडियो में जो आप अपने बच्चों के साथ घर पर बोल सकते हैं और उससे बच्चों की स्पीकिंग भी इम्प्रूव होगी। तो आइए देखते हैं आज मेरे ये सेंटेंसेस क्या-क्या हैं। माय फर्स्ट सेंटेंस है सीधे खड़े रहो। अगर आपको बोलना है सीधे खड़े रहो तो आप कहेंगे stand up straight. Yes, you will say stand up straight. My next sentence is फर्श पर मत बैठो। If you want to say फर्श पर मत, मत बैठो, तब आप कहेंगे don't sit on the floor. Don't sit on the floor. My next sentence is मैं व्यस्त हूँ। अगर आपका बच्चा आपको कुछ कहता है और उस टाइम आप व्यस्त हैं तो आप ये रिप्लाई करेंगे I am busy, I am busy. My next sentence is यह आसान है। आपको ये कहना है यह आसान है तो आप बोलेंगे it's easy. Yes, it's easy. My next sentence is यह मत करो। अगर आपको यह कहना है अपने बच्चे को बेटा यह मत करो, then you will say don't do it, don't do it. My next sentence is मेरा इंतजार करो, मेरा इंतजार करो, then you will say wait for me. Yes, wait for me. My next sentence is ध्यान रखना, then you will say take care. ध्यान रखना, take care. My next sentence, क्या आपने सुना? अगर आपको ये पूछना है अपने बच्चे से बेटा क्या आपने सुना, तो आप कहेंगे did you hear, did you hear. My next sentence is इसे मजाक में मत लो। अगर आपको यह कहना है इसे मजाक में मत लो तो आप कहेंगे don't take it as a child's play, don't take it as a child's play. और नेक्स्ट सेंटेंस है और कितना समय लगेगा, और कितना समय लगेगा, तो आप कहेंगे how long will it take, how long will it take. My next sentence मेरी मदद करो, तो आप क्या कहेंगे हेल्प मी, मेरी मदद करो, Help me. My next sentence, क्या तुम्हें यह चाहिए? अगर आपको यह पूछना है क्या तुम्हें यह चाहिए, तो आप कहेंगे do you need it, do you need it. My next sentence is शर्माओ मत। अगर आपको कहना है शर्माओ मत तो आप क्या कहेंगे? Don't feel shy, don't feel shy. My next sentence, आराम से। Then you will say take it easy, take it easy. My next sentence, मेरी बातों को लिख लो। Then you will say mark my words, mark my words. My next sentence, यह पाठ याद करो। तब आप क्या कहेंगे? Learn this lesson. यह पाठ याद करो, learn this lesson. My next sentence, उसका कोई जवाब नहीं। तो आप क्या कहेंगे? He has no match. उसका कोई जवाब नहीं, he has no match. Next sentence, रोना बंद करो। तो आप क्या कहेंगे? Stop crying. Yes, stop crying. आपने आज बहुत अच्छे छोटे-छोटे सेंटेंसेस पढ़े। Thanks for watching my video and don't forget my channel to subscribe and share this video. Thank you once again.